वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं 100% गारंटी लूंगा कि आप सभी जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा और जो उसके उत्तर बताऊंगा वो आप तैयार करके जाते हैं तो गारंटी आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता है। और मैं आपको क्वेश्चन भी दूंगा, उसका उत्तर भी दूंगा, विद पीडीएफ के साथ दूंगा। ये नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन दे दिया, आपको उत्तर यहां ढूंढना पड़ेगा, वहां पर ढूंढना पड़ेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्वेश्चन भी बताऊंगा और उसका उत्तर भी बताऊंगा, और मैं जो सिलेक्ट कराऊंगा कि ये, ये क्वेश्चन तैयार करके जाइएगा, अगर उसको तैयार कर लेते हैं तो आपको माइक लाल कोई पैदा नहीं जो आपको परीक्षा में फेल कर सके। लेकिन इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, तो ध्यान से इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। आप चाहे जिस भी भारत के यूनिवर्सिटी के, चाहे जिस भी कॉलेज या फिर चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, अगर आप BA 1st year के 1st semester के छात्र हैं और आपका जो पेपर 2024 में होने वाला है और आपका सब्जेक्ट इंग्लिश है और प्रश्न पत्र का नाम english prose and writing skill है, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए मात्र है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का पूरा का पूरा मॉडल पेपर है। इसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे, उसके अलावा क्वेश्चन आंसर की जो पीडीएफ मैंने तैयार की है उसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे वो हम आपको सिलेक्ट करा रहे हैं, तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बस आपसे ज़्यादा से ज़्यादा मैं 15 से 20 मिनट का टाइम लूंगा, लेकिन आपको मैं एकदम एकदम पूरा पक्का कर दूंगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय। तो आज की इस वीडियो का सबसे पहला जो प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे कि what do you know about Rabindranath Tagore, mention his contribution of the Indian English literature. तो ये भैया आपके इंग्लिश में हमेशा पूछे जाने वाला प्रश्न है। एक भी ऐसी परीक्षा आप पिछले साल का मॉडल पेपर आप उठा के देख लीजिए, अगर विश्वास नहीं है तो मैंने तो उठा के देख लिया सारे मॉडल पेपर है। अगर आपको ये प्रश्न अगर किसी भी परीक्षा हुई हो 2020 में, 21 में, 22 में, 23 में, अगर ये प्रश्न ना आया हो तो आप बताइएगा। गारंटी वाला प्रश्न है, ये हमेशा प्रश्न रिपीट होता ही होता है, तो इसको तुरंत नोट कर लीजिए। इसका उत्तर कैसे मिलेगा, आपको कहां पर डाउनलोड करना है, क्या करना है, पूरी जानकारी आपको हम फ्री में बताने वाले हैं, तो बने रहिएगा, ठीक है। तो ये most important very very top level का क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो हमारे पॉपुलर रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, ठीक है, उनका क्या योगदान रहा है, यानी कि क्या कंट्रीब्यूशन रहा है इंडियन इंग्लिश लिटरेचर, यानी कि भारतीय इंग्लिश के साहित्य में जो हमारे प्रमुख रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, इनका क्या योगदान रहा है, वही आपको लिखना है। इसका उत्तर अभी आपको मैं बता रहा हूं कैसे मिलेगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं, बस आपको सिलेक्ट कर लीजिए जो जो मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा, तुरंत नोट करिए, ठीक है इसको। ओके, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि डिस्कस इन ब्रीफ, ठीक है, Mulk Raj Anand fiction as a social, ठीक है, क्रिटिसिज्म ऑफ, ठीक है, डाउनट्रोडन सोसाइटी, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, मुल्क राज आनंद से भी जुड़ा एक प्रश्न आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो मुल्क राज आनंद से जुड़ा, ठीक है, एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, एक तो पक्का आएगा, ठीक है। तो आपको इसको तैयार कर लेना है, ठीक है। किस किस प्रकार के मुल्क राज आनंद से जुड़े क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम आपको बताएंगे। पहला क्वेश्चन तो ये बन गया, उसके अलावा और, और कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं उसको भी आगे हम बता रहे हैं, ध्यान से सुनते रहिएगा वीडियो, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, ये वाला भी। ओके, ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है। मैंने अभी मतलब कि कई भारत की कई यूनिवर्सिटियों में BA 1st year के 1st semester में इंग्लिश की परीक्षाएँ कई यूनिवर्सिटियों में हो चुकी हैं इसी बार 2023 और 24 के सेशन में, ठीक है। उसमें कई परीक्षाओं में मतलब कि कई यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जो मैं आपको बताने वाला हूं कि what are difference between a biography and autobiography, give सब एग्जाम्पल्स। यह क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपका जो जियोग्रा, ठीक है, बायोग्राफी, बायोग्राफी का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, बायोग्राफी का मतलब होता है कि जीवनी, ठीक है, एंड लिखा कि और ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है कि एक तरह आत्मकथा, यानी कि जो जीवनी होती है, यानी कि जिसको इंग्लिश में आपने पढ़ा होगा जीवनी और आत्मकथा तो पढ़ा ही होगा ना, तो सेम वैसे ही इंग्लिश में है। बायोग्राफी को हिंदी में बोलते हैं जीवनी और ऑटोबायोग्राफी को हिंदी में बोलते हैं आत्मकथा, तो दोनों में डिफरेंस बताना है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो बायोग्राफी होती है ये किसी अन्य व्यक्ति के जीवन पे आधारित एक तरीके की स्टोरी होती है या फिर लिखी जाती है। जैसे कि मान लीजिए कि आपने लिखा आपके ए, जो आपके दादाजी थे उन पे आपने लिखा कि भैया हमारे दादाजी पहले के इंसान थे और इन्होंने ऐसे ऐसे, ए, संघर्ष करके इतना बड़ा घर बनाया, इतने इतने इनके पास प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो ये हो गई जीवनी, ठीक है। और ऑटोबायोग्राफी मतलब आत्मकथा, यानी कि आपने खुद ने, ठीक है, आपने स्वयं पर अपनी कहानी लिखी कि हमने इतना हार्ड वर्क करके मैंने पढ़ाई की, पढ़ाई करने के बाद हमने आर्मी की नौकरी ज्वाइन की, उसके बाद हमने इतना इनकम किया, उसके बाद हमने इतनी प्रॉपर्टी खरीदी। तो ये हो गई आपकी स्वयं की कहानी, यानी कि जीवनी दूसरे की कहानी होती है और आत्मकथा अपनी स्वयं की कहानी होती है, बस इतना समझ लीजिए। और इसके कुछ एग्जाम्पल्स भी देना है, इसका भी उत्तर आपको मिलेगा और ये गारंटी वाला क्वेश्चन है, ये परीक्षा में आएगा 100% श्योर के साथ, फंसता हमेशा है और इस बार भी फंसेगा 100% श्योर के साथ, तो इसको नोट कर लीजिए तुरंत। अब इसका उत्तर हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल अच्छी भाषा में। अगला प्रश्न कह रहा है कि राइट आ स्टोरी, ठीक है, write a story note on humour as a, ठीक है, लिटरेरी डिवाइस। ये क्वेश्चन ये कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक साहित्यिक उपकरण, ध्यान से सुनेंगे, लिट, ठीक है, लिटरेरी डिवाइस का मतलब हो गया साहित्यिक उपकरण, ठीक है। तो साहित्यिक उपकरण के रूप में हास्य पर एक आपको कहानी को लेकर एक शॉर्ट, शॉर्ट नोट लिखना है, कि थोड़ा सा परिचय देना है, ठीक है, हास्य पर। होमवर्क का मतलब होता है हास्य, ठीक है, तो इस पर आपको थोड़ा परिचय देना है, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, जहाँ तक मुझे जानकारी हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कभार फंस जाता है एग्जाम में, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि how does the horse serve as a true friend and, ठीक है, Companion to Lona in the story the, ठीक है, लैमेंट। ये क्वेश्चन कह रहा है कि ध्यान से सुनेंगे, कहानी है आपके BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में जिसका नाम है द लैमेंट, जिसका मतलब होता है विलाप, ठीक है, द लैमेंट, जिसका विलाप का मतलब आप लोग जानते हैं ना, रोना होता है एक तरीके से, ठीक है, द लैमेंट। तो द लैमेंट जो एक कहानी है, ठीक है, या फिर आपके सिलेबस में जो एक स-, मतलब कि लेसन है, इसमें ये बताया जा रहा है कि द लैमेंट कहानी में घोड़ा लोना के लिए, जो एक घोड़ा है इसमें कहानी में, घोड़ा लोना के लिए कैसे एक सच्चा दोस्त और साथी के रूप में काम करता है, ठीक है, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। द लैमेंट स्टोरी से एक क्वेश्चन फंसेगा, ठीक है, और ये जरूरी नहीं कि यही फंसेगा, लेकिन कोई ना कोई क्वेश्चन फंसेगा जरूर, ठीक है, ध्यान से इसको आप लोग ध्यान कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि write about behaviour of Raghu in games at twilight, ठीक है, ट्विलाइट। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि गेम्स, ठीक है, एट ट्विलाइट, ठीक है, एक आपके सिलेबस में, ठीक है, लेसन है जिसका नाम है गेम्स एट ट्विलाइट, ठीक है, उसमें रघु एक इंसान है, उसके व्यवहार के बारे में आपको लिखना है कि गेम्स एट ट्विलाइट जो एक आपकी स्टोरी है, कहानी है, या फिर आपके सिलेबस में एक लेसन है BA 1st year first semester में, उसमें रघु एक पात्र है, ठीक है, मतलब कि गेम्स एट ट्विलाइट जो आपका पाठ है, ठीक है, इसमें तो उसमें रघु के व्यवहार के बारे में लिखना है कि उसका व्यवहार कैसा था। तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, गेम्स एट ट्विलाइट से जुड़ा एक दो क्वेश्चन फंसते हैं हमेशा, मुझे जानकारी है, मैंने कई बार देखा है परीक्षा में, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इसको भी। अगला प्रश्न है कि what information, what information does Charles Lamb give us about his grandmother, ठीक है, Mrs Field in the essay dream children आ, ठीक है, ठीक है, रेवरी। और इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि एक आपके सिलेबस में, ठीक है, कहानी है एक, ठीक है, और एक मतलब पाठ है BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है, एस्से जिसको बोलते हैं निबंध, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, निबंध है, ठीक है, तो जिसका नाम है ड्रीम चिल्ड्रेन आ, ठीक है, रिवर्स, ठीक है, रेवेर, ठीक है, रेवेर, रेवेरी, ठीक है, रेवेरी। तो ये आपके मतलब कि ए रेवेरी जो, अ, निबंध है, इसमें ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि ड्रीम चिल्ड्रेन ए रेवेरी निबंध में चार्ल्स लैम्ब हमें अपनी दादी श्रीमती, ठीक है, फील्ड के बारे में क्या जानकारी देते हैं, उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। चार्ल्स लैम्ब से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसता है, जरूरी नहीं कि यही फंसेगा, लेकिन ये क्वेश्चन जरूर फंसेगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन आता है, जब जब भी मैंने पेपर देखा तब तक ये क्वेश्चन फंसा ही फंसा है, तो ध्यान से इसके बारे में समझेंगे आप लोग, ठीक है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि mention main point of the essay, ठीक है, professions for women by Virginia Woolf, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि एस्से है, यानी कि एक निबंध है जिसका नाम है प्रोफेशन फॉर, ठीक है, प्रोफेशन फॉर ओ, नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये आपका, ठीक है, वर्जीनिया वुल्फ, ठीक है, वर्जीनिया वुल्फ लेसन है, निबंध है, ठीक है। इसमें महिलाओं के लिए पेशा, ठीक है, महिलाओं के लिए पेशा जो बताया गया उनके मुख्य बिंदुओं के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। महिलाओं के बारे में कुछ बिंदु बताए गए हैं उनके प्रोफेशन के बारे में, वो आपको लिखना है, ठीक है। जो वो, ठीक है, वर्जीनिया, ठीक है, वर्जीनिया वुल्फ एक निबंध है, इसमें महिलाओं के लिए जो पेशा यानी कि प्रोफेशन के बारे में बताया गया है उसके कुछ बिंदु लिखने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा, तो ये भी वर्जीनिया वुल्फ से जुड़ा एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन हमेशा फंसते परीक्षा में, ध्यान रखेंगे इसको भी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया how can PowerPoint presentation to made effective, ये क्वेश्चन आपके कंप्यूटर से संबंधित है। तो कंप्यूटर में एक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंतर्गत पावर पॉइंट होता है, जिसपे आप लोग स्लाइड प्रेजेंटेशन बना के शो कर सकते हैं। कुछ टेक्स्ट लिख दें या फिर कुछ फोटो लगा के आप लोग स्लाइड नहीं, आप लोग कहीं ने देखा होगा कि जैसे कि मान लीजिए कि हाँ, एग्जाम्पल सबसे बड़ा स्लाइड का मतलब एग्जाम्पल बहुत बड़ा, आप रेलवे स्टेशन पे गए होंगे तो बहुत सारी गाड़ियों के नाम और उसका समय लिखा होता है, तो बहुत सारी गाड़ियों का नाम समय उसके सामने लिखा होता है कि कब कौन सी गाड़ी आएगी, ठीक है, और कहाँ से कहाँ तक जाएगी। तो एक गाड़ी मतलब कि बहुत सारी गाड़ी ट्रेन रहती है, उनका नाम लिखा रहता है ना ट्रेन का, तो एक वो स्लाइड चला नहीं करती है कंप्यूटर पे, एलईडी पे चला करती, बहुत सारी ट्रेनें के नाम होते वो चला करते, ऊपर से नीचे आते जाते रहते हैं कि जिसके बारे में आपको देखना हो देख सकते हैं, क्योंकि भाई ज़्यादा से ज़्यादा एलईडी में दस आ जाएंगी, लेकिन उसमें बहुत सारी ट्रेनें रहती हैं, तो एक के बाद एक आती रहती है, एक आती रहती है, डिस्प्ले हुआ करता है कंप्यूटर में, ठीक है। तो वही होता है एक प्रकार से प्रेजेंटेशन। तो उसके बारे में आपको बताना है कि आप एक अच्छा प्रेजेंटेशन, इफेक्टिव प्रेजेंटेशन, प्रभावकारी प्रेजेंटेशन कैसे बना सकते हैं पावर पॉइंट में, उसके बारे में परिचय देना है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी पावर पॉइंट से जुड़ा, मैंने देखा है कि एक क्वेश्चन जरूर फंसता है, पिछले सालों मैंने भी देखा है, उस बार भी कई सारी परीक्षाओं में पेपर में उसमें भी देखा है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर समाप्त होते हैं वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, यानी कि अति लघु उत्तर जिनको हिंदी में बोलते हैं। अब आ जाएंगे हम लॉन्ग टाइप क्वेश्चन की ओर, ठीक है। तो इसमें देखते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि भैया discuss Sarojini Naidu treatment of love in her poetry. ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो बहुत ही पॉपुलर सरोजनी नायडू जी थी, ठीक है, इनकी कविता में, इन्होंने कविता लिखी, इनकी कविता में प्रेम के प्रति उनके दृष्टिकोण पर चर्चा कीजिए। यानी कि उनकी कविता जो थी सरोजनी नायडू जी की, ठीक है, इनकी कविता में प्रेम के प्रति क्या, किस नज़रिए से इन्होंने प्यार को देखा है, ठीक है, किस नज़रिए से, किस दृष्टिकोण पे चर्चा की है, उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। Treatment of love in in her poetry, यानी कि इन्होंने अपनी कविता में प्रेम के प्रति किस चीज़, मतलब कि किस दृष्टिकोण पे चर्चा की, वो आपको बताना है। पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इस बार भी आने की उम्मीद है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पढ़ेंगे कि व्हाट इज, ठीक है, characterisation in a short story, discuss the types of importance of characterisation, ठीक है। करेक्टराइजेशन इसका मतलब ये होता है, ध्यान से सुनेंगे, चरित्र चित्रण होता है, ठीक है, करेक्टर, ठीक है, करेक्टराइजेशन का मतलब, ठीक है। तो ध्यान से इसका मतलब ये है कि व्हाट इज ठीक है, करेक्टराइजेशन मतलब कि लघु कथा में चरित्र चित्रण क्या है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि लघु कथा जो यानी कि जो शॉर्ट स्टोरी होती है, छोटी कहानी होती है, उसमें चरित्र चित्रण क्या है, ठीक है, लक्षण वर्णन के प्रकार और महत्व पर चर्चा कीजिए। साथ साथ में आपको चरित्र चित्रण के बारे में बताना, प्लस लक्षण के बारे में वर्णन करना और उसके महत्व क्या है उसके बारे में लिखना है, ठीक है। तो इसका भी उत्तर मेरी ही महासंग्राम पीडीएफ जो उसमें मिल जाएगा, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है जो कि हमेशा रिपीट होता है, इस बार भी रिपीट होगा गारंटी के साथ। ये क्वेश्चन कह रहा है कि write summary of the story the last leaf in your own words. ये कह रहा है कि एक बहुत ही पॉपुलर कहानी है आपकी BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में जिसका नाम है द लास्ट लीफ, ठीक है। तो इस स्टोरी के बारे में क्या बताया गया इसमें, ठीक है, उसको आप समराइज करके थोड़ा डिटेल में अपने शब्दों में लिखना है, ठीक है, कि इस स्टोरी में किस चीज़ के बारे में बताया गया, थोड़ा डिटेल में आपको लिखना है। योर ऑन वर्ड्स यानी कि आप अपने शब्दों में लिखेंगे, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है द लास्ट लीफ से जुड़े एक तो क्वेश्चन हमेशा फंसते हैं, इस बार भी फंसेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि give a critical estimate of this short story under the banyan tree. ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक बनियान, ठीक है, अंडर दी बनियान ट्री एक आपके सिलेबस में, ठीक है, BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर में अंडर दी बनियान ट्री एक, अ, कहानी है, उसी के संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। तो उसके बारे में आपको एस्टीमेट लिखना है शॉर्ट स्टोरी के बारे में, ठीक है। ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, अ, अंडर दी बनियान ट्री जुड़ा एक क्वेश्चन पक्का फिक्स ही है कि आएगा ही आएगा, दो आ जाए वो बहुत ही अच्छी बात है, एक तो पक्का आएगा, दो भी आ सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे लघु उत्तर में। अब दीर्घ उत्तर में देख लेते हैं जिनको बोलते हैं वेरी टाइप यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए इसमें देखते हैं, पहला प्रश्न था भैया कि discuss them of Bacon essay of studies. ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए, ठीक है। बैकॉन से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, एस्से ऑफ स्टडीज जो है एक आपके मतलब कि निबंध है, आप स्टडीज, इससे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा फंसता है, इस बार फंसेगा गारंटी के साथ है, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना, इसका भी उत्तर आपको हमारी महासंग्राम वीडियो में मिलेगा, ठीक है। अगला कि write a critical appreciation of the essay Sir Raigor at church. तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा फंसता है, यानी कि सर रैगोर से जुड़े क्वेश्चन हमेशा फंसते हैं, ठीक है। और इनके एस्से जो है, ठीक है, चर्च के बारे में क्वेश्चन आएगा, ये हंड्रेड परसेंट, आ, मोह-, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। अप्रिसिएशन ऑफ एस्से यानी कि जो निबंध है उसका अप्रिसिएशन किस प्रकार किया सैगोर, अ, अ, ठीक है, सर रैगोर ने चर्च पे, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट फंसता है, मतलब कि नाइन्टी नाइन परसेंट, मतलब कि हंड्रेड परसेंट फंसता ही फंसता है, ठीक है। सर रैगोर और इनकी जो प्रमुख रचना है जिसका नाम चर्च, इससे जुड़ा फंसता हमेशा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। ओके, अब अगला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे।
कि शो द इम्पोर्टेंस ऑफ, ठीक है, ठीक है, पैट्रियोटिज्म, ठीक है, ठीक है, beyond politics and religion as described in APJ Abdul Kalam essay, ठीक है। तो एपीजे अब्दुल कलाम से भी जुड़ा क्वेश्चन फंसता है, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला question, write application to your principal, request him for an educational tour highlighting its importance, ठीक है। तो ये आपको ये क्वेश्चन कह रहा है कि आप अपने प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करिए एक मतलब कि एप्लीकेशन के लिए, ठीक है, जिसमें एजुकेशनल, ठीक है, हाईलाइटिंग, ठीक है, इट्स इम्पॉर्टेंट, मतलब कि जो शैक्षणिक भ्रमण के महत्वपूर्ण यानी कि महत्व के लिए एक आपको प्रिंसिपल पे एक एप्लीकेशन लिखने के लिए बोला है। फिलहाल ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है मेरे अकॉर्डिंग, बाकी आप तैयार भी कर सकते हैं। लेकिन एपीजे अब्दुल कलाम, बाकी ऊपर जो बैकऑन से जुड़े क्वेश्चन है जो कि मैंने आपको ऊपर बताया, द लास्ट लीप, ये सारे बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इनको आपको तैयार करके जरूर जाना है, ठीक है। इन सभी का उत्तर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि कैसे आपको प्राप्त करना है और कहाँ पर कैसे मिलेगा, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। मॉडल पेपर में क्वेश्चन थे, इसके अलावा और भी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि आपकी परीक्षा में फंसने के ज़्यादा चांस रहते हैं, ठीक है। सिर्फ मैं आपको मॉडल पेपर में जो बताया हूँ सिर्फ वही वही क्वेश्चन नहीं आता, इसके अलावा कुछ क्वेश्चन और भी इंक्लूड हो जाते हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं, और लगभग लगभग उसी में से आएंगे। और कुछ क्वेश्चन जो एक्स्ट्रा जो बचते हैं उसमें नहीं दिए गए मॉडल पेपर में, उस इस पीडीएफ में इंक्लूडेड हैं। ये पीडीएफ आप सभी के एग्जाम के हिसाब से, नई शिक्षा नीति के हिसाब से तैयार की गई है। इसमें उन सभी प्रश्नों के जो मॉडल पेपर में हैं उन सभी के उत्तर लगभग लगभग इसमें इंक्लूडेड हैं, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा, अगर नहीं होंगे तो उनको आपको गूगल पे सर्च कर लेना है, नहीं तो सीरीज है तो उसमें पढ़ लीजिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, उसमें मिल जाएगा। बाकी लगभग लगभग सभी प्रश्नों का उत्तर इसमें मिल जाएगा, ठीक है। आपको इसमें बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। राइट आ शॉर्ट, मतलब कि write a note on element of story, यानी कि जो कहानी होती है उसके कुछ तत्व बताना है, ठीक है, ये भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, ठीक है। पीरियोडिकल एस्से से जुड़ा क्वेश्चन आता है हमेशा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। फॉर्मल एस्से, ठीक है, ये सब क्वेश्चन फंसेंगे, इनको भी आपको तैयार करना है, ठीक है, ओके। और प्रोज राइटिंग के बारे में आपको तैयार कर लेना है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी फंसता है कई बार, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, ताकि आपको समस्या ना हो। और आपको एक लेटर लिखना है, राइटिंग लेकर लेटर के बारे में आपको लिखना है, उसके टाइप भी आपको तैयार कर लेना है, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आप सभी के एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार एक फॉर्मल लेटर कैसे लिखा जाएगा उसकी डिफिनेशन बताइए। तो जो मॉडल पेपर में क्वेश्चन दिए गए हैं उनका सबका उत्तर इसमें लगभग मिल जाएगा, अगर नहीं मिल रहा तो आप लोग इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे। इसमें दिए गए भी उत्तर सारे के सारे महत्वपूर्ण एग्जाम के नज़रिए पे, तो आप तैयार कर लीजिएगा। ये पीडीएफ के साथ एक पीडीएफ हमारी और तैयार हो रही, जब तक आप वीडियो देखेंगे उसको भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। लेकिन जो छात्र में मैसेज करेंगे उन्हीं को ये पीडीएफ मिलेगी, क्योंकि बहुत ही हार्ड वर्क के तैयार की गई है, ठीक है, यानी बहुत मेहनत के साथ तैयार की गई है, तो हम चाहते हैं कि फालतू ना जाए, जाए जी जाए, ठीक है। कमेंट में मतलब कि डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सएप का लिंक है, तो ज्वाइन होकर मैसेज कर दीजिएगा। जय हिंद।